ओम स्री गनेशा नमदोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो नवंबर बुद्धवार के राशी फल के बारे में की हा दिन करक राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मीरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा करकराशी वालों के लिए बुद्धवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं किया आपके लिए आज पॉज्टिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आपकी आर्थिक इस्ति काफी अनुकूल रहने वाली है आर्थिक लाब के लिए आज आपको अच्छे मोके प्राब्त हो सकते हैं वेवसाय से संबंदित या फिर बहर के कम्पनियों से संबंदित कारों में आज आपको अच्छा लाब प्राप्थ होने की भी संभावना पाई जाती हैं दोस्तो आज बहर से कामगाज को लेकर भी आपके लिए कुछ यात्राइं हो सकती हैं जो आपके लिए अवश्य ही लाबदाइक साबित होंगी दोस्तो साथी साथ शिक्षा के छेत्र में भी आपको आज अनुकूल पहिनाम प्राप्थ होंगे और उच्छ शिक्षा के लिए प्रयासरत लोगों को भी अच्छा लाब आज प्राप्थ होगा आपके ग्यान में व्रद्धी होगी और वरिष्ट तथा गड़मानने लोग से ही अच्छा साबित होगा दोस्तो पूरे परिवार में आज सभी लोग काफी जोस में दिखेंगे घर परिवार में आज हर सो उल्लास का माहुल रहेगा इस दोरान आप किसी प्रापर्टी के बारे में भी गहराई से विचार करेंगे और संभवतें आज आप कोई आपती के लिहाज से आज के दिन का समय आपके लिए बहुती अच्छा समय रहने वाला हैं जै दोस्तो आज के दिन का समय आपके लिए मौज मस्ती और आनंद से भरा हुआ रहेगा तो कि आप जिन्दिकी पूरी तरह से जिएंगे जै दोस्तो आपका मनोबल और पूरी तर जैसे आपका अपने काम के प्रती पूर्ण रूप से समर्पन भाव आपके लिए आज नई उपलब्दियां प्रदान करेगा जया दोस्तों आपकी थोड़ी सी भी मेहनत का आज आपको भरपूर फल प्राप्त होगा जिससे आपको काफी खुसी का अनुबव होगा जैसे दोस्तों इसलिए आज आप समय का सद्यों प्योग करें कोकि आज आपको अच्छा लाब प्राप्त हो सकता है जिससे आपको काफी खुसी का अनुबव होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आप के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो परिवार का माहूल आज खराब होने की संभवना पाई जाती है इसलिए परिवारिक इस्थितियों को अनुकूल बनाने के लिए एक दूसरे का परस्पर संबंद होना बहुत जरूरी होता है आप सासी तता पराकरमे व्यक्ति होने के साथ साथ एक जिम्मेदार व्यक्ति भी हैं इसलिए आप अपने घर परिवार के प्रती अच्छी भावनाई रखते हुए एक दूसरे को जोड़ने का प्रियास करें जा दोस्तो साती साथ आपको अपने कार इस्थल को लेकर भी आज कुछ ऐस संतुष्टी का भाव रह सकता है क्योंकि आप जितनी महनत करेंगे आपको लगेगा कि आपको उतना परिणाम नहीं मिल रहा इसी कारण आप कुछ हद तक स्वैम को बदा हुआ महसूस कर सकते हैं दोस्तो साती सात गलत लोगों के संपर्क में तथा गलत संगती से दूर रहने का आज आप प्रियास करें अन्यता किसी तरह की आर्थिक समस्याओं का आज आपको सामना करना पड़ सकता है मानसिक असांती के साथ सात कारण व्यवसाय में भी आज व्यवधान उत्पन हो सकता है मन में घवराहट तथा परिस्टानियों से कार योजनाओं में बादाएं उत्पन हो सकती हैं अथे सावदानी रखना आपके लिए अनिवार रहे दोस्तो साथिसात आपका शक्की स्वयभाब आपके लिए आज कुछ परिसानिया उत्पन कर सकता है, बच्चों पर ज्यादा अनुशाशन रखना उनके लिए परिसानिया खड़ी कर सकता है, इसलिए अपने स्वयभाब में आज आप थोड़ा लचीला पनलाएं पिता का सम् अबी मुमकिन कोणों को परखेंगे नहीं तो आपको नुकसान हो सकता है दोस्तो आज अचानक यत्राओं के करण आप आपा धापी और तनाव का शिकार हो सकते हैं उधार मांगने वाले लोगों को नजर अंदाज करें मत बेहदो की एक लंबी स्रंखला के पनपने के करण आ अगर आपके दमपत्य जीवन की बात करें तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है जा दोस्तो प्रेम के मामलों के लिए आज का समय बहुती अतियुत्तम रहेगा जा दोस्तो विवादों से आप दूर रहें किसी के कहने पर सा रखें तथा एक दूसरे से प्यार में संगलन रहें तो कि आज का दिन प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वेवेशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्त इस समय कहीं से आज आपको अचानक लाब मिलने की भी उमीद है दोस्तो बस आपको अपने निर्ने को ही मननता दें पबलिक डीलिंग के कारों में आज आपको अवश्य ही फायदा होगा जह दोस्तो वेवसाइक छित्र में धनलाब की आज इस्तिती रहेगी कार्रे आज आसानी से सफल होंगे कारोबार विश्टार की आज आप योजने बना सकते हैं जो आपके लिए आगे चलकर काफी लाबदाइक साबित होंगी दोस्तो साथी साथ आपको पैसे के लेने दिन में भी थोड़ी साफधानी रखनी होगी प्रॉपर्टी में निवेस आज आप कर सकते हैं जो आपके लिए आगे चलकर अवश्चे ही लाबदाइक सिद्ध होगा साथी साथ नोकरी पैसा वाले जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा दिन रहने वाला है नोकरी से संबंदित कोई अच्छी बड़ी खुसकबरी आज इनको अवश्चे ही प्रा प्राणा हुआ रहेगा लेकिन सुबासुब ग्रहों की इस्तिती के कारण आज आपको शकारात्मक वे नकारात्मक दोनों ही तरह के पेढ़नाम देखने को मिलने वाले रहेंगे जैंदोस्तों शारारिक्षे जादा मानसिक स्वास्थ पर आज आपको अधिक जोर देने की जरुत हैं आपको अपने क्रोध पर आज नियंतन रखना होगा साथिसा दोस्तों अपने खानपान पर भी आज आप अधिक ध्यान दें क्योंकि आज आपको पेट से सम्बंदित कुछ समस्य उत्पन हो सकती हैं थोड़ा साफधान रहें दोस्तों साथिसाथ अपने स्वास को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाई क्या हैं दोस्तों आज आप इशनान आदिश निर्वत्र होने के बाद भगवान श्री गनेश जी को केसर या सिंदूर चड़ाएं और साती सात अपनी मनों काम नए मांगें या दोस्तों ऐसा करने मात्र से ही भगवान श्री गनेश जी बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल लगी हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपको जल्द ही सोब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त करने बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे दोस्तों भगवान श्री गनेश जी का सिरबाद आपको प्राप्त हो सच्छे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैश श्री गनेश अवस्चे लिखें और वीड इन्नेवाद